हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारी इस यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ईमो ऐप पे स्टोरी को private किस तरीके से कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के आगे की ओर ले जाते हुए। इसके लिए आपको ईमो ऐप को ओपन कर लेना होगा।
तो
जैसे ईमो ऐप को ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से दिख जाएगा। यहाँ पे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे ऊपर आपको लास्ट सीन का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप ईमो ऐप पे लास्ट सीन को हाइड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इजीली कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको बहुत सारा प्राइवेसी ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे ईमो ऐप पे स्टोरी को private कर सकते हैं या नहीं। तो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको कहीं पर भी ईमो ऐप की स्टोरी को private करने का आपको कहीं पर भी ऑप्शन नज़र नहीं आएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप यहाँ से बैक हो जाएंगे, बैक होने के बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको कहीं पर भी स्टोरी को private करने का ऑप्शन नज़र नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स इससे ये आपको पता चलता है कि ईमो ऐप की स्टोरी को आप प्राइवेसी setting नहीं कर सकते हो। एंड फ्रेंड्स फ्यूचर में कभी भी अगर ईमो ऐप की स्टोरी के प्राइवेसी से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज़रूर वो वीडियो मिल जाएगा। इसीलिए फ्रेंड्स आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन ज़रूर कर लें और फ्रेंड्स हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आशा करूँगा आपको इस वीडियो से थोड़ी सी हेल्प मिली होगी। अगर इस वीडियो से आपको कोई भी हेल्प मिला होगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का thank you very much.